दोस्तों, आज मैं आपको हीरो की the brand new 2022 updated Super Splendor BS6 का डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ। दोस्तों, इससे पहले आपने हमारे चैनल में सुपर स्प्लेंडर का काफ़ी सारे कलर ऑप्शन का डिटेल रिव्यू देख लिए हैं। आज मैं आपको इस बाइक का और एक नया कलर दिखाने वाला हूँ और इसमें नया मीटर कंसोल अपडेटेड 2022 मॉडल है, इसलिए आपको इसमें side stand engine cut off sensor भी देखने को मिल जाएगा। प्राइस में क्या अपडेट हुआ है, कितना लो डाउन पेमेंट में आपको ये बाइक मिलने वाला है, सब कुछ जानकारी आपको मिलेगा। इसके साथ मीटर कंसोल में आपको क्या क्या मिल रहा है, डिजिटल मीटर में क्या मिल रहा है, एनालॉग में क्या मिल रहा है, सब कुछ आपको बारीकी से मैं आज दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल। दोस्तों, इसके सेमी डिजिटल कंसोल में आपको ट्रिप मीटर, अलग अलग फ्यूल रेंज, एवरेज माइलेज जैसे फीचर्स देखने को मिल जाएगा। और स्विच के कंसोल के बात करें तो डिसेंट क्वालिटी का स्विच के कंसोल इसमें मिल रहा है। उतना ज़्यादा बेहतर तो नहीं है, लेकिन ठीक ठाक क्वालिटी का स्विच के कंसोल इसमें आपको मिल रहा है। एंड राइट साइड के हैंडल बार में आपको I three S का स्विच देखने को मिल जाता है एंड सेल्फ स्टार्ट का स्विच। हेडलैम्प पोर्शन का बात करें तो हेडलैम्प में कोई भी ज़्यादा अपडेट इसमें नहीं हुआ है, पहले जैसा ही हेडलैम्प इसमें मिल रहा है। हेडलैम्प के ऊपर हीरो का three D emblem and headlamp के चारों तरफ एक क्रोम का आपको ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएगा। सुपर स्प्लेंडर का ब्रांडिंग आपको फ्यूल टैंक के ऊपर दिया गया है। और ग्राफिक्स का बात करें तो सुपर स्प्लेंडर को छोड़ के उसके नीचे से ही ग्राफिक्स स्टार्ट हो जाता है, एकदम रियर एंड तक ग्राफिक्स आपको कंटिन्यू देखने को मिल जाएगा। 11 लीटर्स का फ्यूल टैंक है, जिससे आपको अच्छा खासा माइलेज कवरेज मिल जाएगा। लगभग 60 से 65 के एम पी एल का माइलेज आपको इस बाइक में मिल जाएगा, आप अगर आप ठीक ठाक तरीके से इस बाइक को चलाए तो। अब दोस्तों बात करें इस बाइक के स्टाइल का, तो स्टाइल के मामले में पहले से बहुत ही बड़ा अभी आपको स्टाइल इसमें देखने को मिल जाता है। पीछे ग्रैब हैंडल दिया गया है जो कि एल्यूमिनियम कोटेड है और इसका जो फिट एंड फिनिश है वो भी काफ़ी बढ़िया है। पीछे हीरो का स्टिकर लोगो आपको देखने को मिल जाता है और जो ग्राफिक्स है वो भी पीछे आपको साइड में देखने को मिल जाता है Hero and I three S के स्टिकर वर्क के साथ साथ। टेल लैम्प का बात करो तो पीछे DC connected halogen bulb type tail lamp देखने को मिल जाता है with non flexible turn indicator. 2022 का, का गाड़ी है, आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग डेट इसमें दिया गया है। अब दोस्तों बात करें इंजन का तो 124 सीसी का इंजन मिलता है जो कि आपको 10.6 पीएस का पावर एंड 10.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। Auto sync technology and Xsense FI के साथ ये बाइक आपको मिल जाएगा। साइड में एक्स्ट्रा कैटालिटिक कन्वर्ट कन्वर्टर भी आप देख सकते हैं और O2 sensor भी इसमें दिया गया है। सेल्फ के साथ साथ किक स्टार्ट इसमें अवेलेबल है जो कि काफ़ी बढ़िया आपको एक एडवांटेज मिल जाता है। साइलेंसर काफ़ी इसमें लाउड ही साइलेंसर दिया गया, लेकिन इसका जो नॉइज़ है उतना ज़्यादा लाउड नहीं है। इसमें आपको स्मूथ साउंड देखने को मिल जाता है। सी एट का टायर्स प्रोवाइड किया गया है। सामने की तरफ 80 बाई हंड्रेड साइज़ के 18 इंच के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। एंड पीछे का टायर का बात करें तो पीछे आपको 100 बाई 80 साइज़ के 18 इंच के ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है। सामने 130 थर्टी एमएम का ड्रम ब्रेक मिलता है। डिस्क भी अवेलेबल है, डिस्क ले तो 240 एमएम का डिस्क आपको मिल जाएगा। फाइव स्पीड गियर बॉक्स इस बाइक में आपको अब देखने को मिल रहा है। And side stand engine cut off इसमें अभी लग गया है, यानी कि सेफ्टी के मामले में काफ़ी बढ़िया ये बाइक अभी हो गया है। एंड पीछे आपको साड़ी गार्ड प्रोवाइड किया गया है। टायर का बात मैंने कह ही दिया, पीछे आपको हंड्रेड बाई एट्टी साइज़ के एटीन इंच के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। और पीछे का ब्रेक का बात करें तो 110 mm का ड्रम ब्रेक पीछे देखने को मिलता है। फाइव स्पीड एडजस्टेबल जो शॉकर है वो पीछे दिया गया है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉक्स दिया गया है। अब दोस्तों बात करें प्राइसिंग का, तो कोलकाता में आज के तारीख में इस बाइक के ड्रम ब्रेक का वेरिएंट लगभग 96,000 के आसपास है और डिस्क ब्रेक का प्राइस लगभग 98 से 99,000 के आसपास आपको मिल जाएगा। एंड डाउन पेमेंट का बात करें तो आपको 25,000 डाउन पेमेंट इस बाइक के लिए करना पड़ेगा। वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।